हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं BSA Tricky Classes। तो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ में आपके एसएससी एग्जाम के लिए साइंस के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो फ्रेंड्स, मुख्य रूप से हम जीव विज्ञान के क्वेश्चन आज डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन भी लोगों ने अभी तक अपने क्लास को सपोर्ट करने के लिए शेयर नहीं किया है, सब लोग क्लास को अपने शेयर कर दें, सब लोग क्लास को अपने लाइक करें, ठीक है। और अपने क्लास में आपको आज 350 प्लस लाइव स्टूडेंट्स भी लेके आना है। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले आप सब लोग अपने क्लास को एक बार शेयर कर दें। तो आपका पहला प्रश्न है कि निम्न में लिखित में से किस समूह में जानवरों के दांत नहीं होते हैं। डिस्कस किया हुआ क्वेश्चन है, बताएं। Which of the following groups of animal do not have teeth. तो मोर, शुतुरमुर्ग, कछुआ, उल्लू, लॉरिस, कौआ। अगला ऑप्शन है आपका एलिगेटर, टर्टल और कछुआ, या टल, किवी, गाय। इनमें से बताएं कि किस समूह के जो वर्ग के जानवर होते हैं इनमें दांत नहीं पाए जाते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, मोर, शुतुरमुर्ग और कछुआ, peacock, ostrich and turtle. Okay, option first is the right answer of this question. Clear friends? चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि स्तनपायियों में स्वेद ग्रंथियां मूलतः संबंधित हैं। Sweat glands in mammals are basically related to. तो बताएं स्तनपायियों में स्वेद ग्रंथियां किससे संबंधित होती हैं। ऑप्शन है आपके अतिरिक्त लवणों के निकालने से, नाइट्रोजनी अपशिष्ट के उत्सर्जन से, ताप नियमन से या यौन आकर्षण से। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, थर्मोरेगुलेशन यानी कि ताप नियमन से। किससे संबंधित होती हैं? तो ये ताप नियमन से ये संबंधित होती हैं। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका कि कश, किस कशेरुकी में ऑक्सीजनित और विऑक्सीजनित रुधिर मिल जाते हैं। Which vertebrates have oxygenated and deoxygenated blood mixed. Option है आपके कशेरुकी, सॉरी मत्स्य, उभयचर, पक्षी, स्तनपायी। क्वेश्चन आपको सही से नहीं दिख रहा होगा इसलिए इसको अच्छे से जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। चलिए देखिए, जो उभयचर होते हैं एम्फीबियन, ठीक है, तो उभयचरों में याद रखेंगे जो ऑक्सीजनित और विऑक्सीजनित ब्लड होता है ये आपस में मिक्स हो जाता है, क्योंकि उभयचर अधिकांश जो है सरीसृप के जो अधिकांश उभयचर होते हैं इनमें द्विक परिसंचरण तंत्र होता है, ठीक है, लेकिन जो हृदय होता है वो दो चैम्बर्स में विभाजित नहीं होता है और इसी कारण ये जो रुधिर है आपस में मिल जाता है। ओके, सो ऑप्शन सेकंड जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका कि च्युइंगम बनाई जाती है, च्यूइंग गम इज मेड, तो च्युइंगम किससे बनाते हैं? रेजिन से, टैनिन से, लेटेक्स से या गोंद से? बताएं कि च्युइंगम को किससे बनाया जाता है। तो च्युइंगम को लेटेक्स से बनाते हैं, फ्रॉम लेटेक्स। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड। तो च्युइंगम को किससे बनाते हैं? तो च्युइंगम को लेटेक्स से बनाया जाता है। ओके, ऑप्शन थर्ड जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। Okay, latex is the right answer of this question. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, अपनी सुंदर, सुंदर त्वचा के लिए वध किया जाने वाला निम्न में से कौन सा सर्प संकटापन्न जाति घोषित किया गया है? Good question. Which of the following snakes which are slaughtered for the for their beautiful skin have been declared a endangered species? Option है कि अजगर, नागराज, रसल प्रदाकू या करैत। कमेंट करें, इन्हीं तीन में से बताएं। तो ये रसल प्रदाक यानी कि वाइपर होता है, रसल प्रदाकू। ओके, सो ऑप्शन थर्ड जिनका आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement is correct? Option है आपके कि भूसी रहित अनाज और दालें अधिक पोषक होती हैं, साबुत अनाज और अधिक दालें अधिक पोषक होती हैं, संसाधित अन्न उत्पादक में पोषक तत्व अधिक होते हैं, नस-, नाश्ते के अन्न में पोषक तत्व अधिक होते हैं। इनमें से कौन सा कथन हमारा स्टेटमेंट सही है बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, साबुत अनाज और दालें अधिक पोषक होती हैं। Whole grains and pulses are more nutritious. Okay, so option second अगर आप चुन रहे हैं इस क्वेश्चन का आंसर, बिल्कुल सही उत्तर यह है आपका। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है कि पुष्प की खुई हुई कलियों का प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है। तो किस पुष्प की खुई सुखाई गई कलियों का प्रयोग जो है आ, मसाले के रूप में होता है, किया जाता है? ऑप्शन है आपके इलायची में, दालचीनी में, लौंग में या केसर में। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, लौंग में। तो लौंग में जो है पुष्प की सुखाई गई कलियों का प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका लौंग में। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन से नियत तापी प्राणी हैं? Which of the following are the deterministic animals? तो व्हेल, व्हेल शार्क, एलाइटीज या डेक्रो। तो कौन से जो है नियत ताप प्राणी हैं बताएं। देखिए नियत ताप प्राणी किनको कहते हैं? तो नियत ताप प्राणी वे प्राणी होते हैं जो वातावरण के तापमान में परिवर्तन होने के बावजूद प्राणियों के शरीर के तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। जैसे स्तनधारी हो गए, पक्षी वर्ग हो गए, ठीक है, ये सभी हमारे नियत तापीय प्राणी होते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन फर्स्ट, वेल। तो इनमें से जो हमारी वेल है ये एक नियत तापी प्राणी है। ओके, ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि शब्दनी शायरिक्स किसमें वाक यंत्र है? शब्दनी syrinx is a speech instrument in, तो उभयचर, सरीसृप, पक्षी या स्तनी। तो शब्दनी किसमें वाक यंत्र है बताएं। तो शब्दनी जो है पक्षियों में पाया जाने वाला एक वाक यंत्र होता है, बर्ड्स। ऑप्शन थर्ड जिनका आंसर आया है, वेरी गुड, पक्षी। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। आपका अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से विशालतम स्तनधारी कौन सा है? Which of the following is the largest mammal? तो हाथी, व्हेल, डायनासोर या गैंडा। सबसे विशालतम स्तनधारी कौन सा है बताएं।
चलिए, तो इनमें से जो सबसे विशालतम स्तनधारी ये कौन सा है? वेल है। ठीक है, वेल का लगभग वजन कितना होता है? डेढ़ सौ टन तक का होता है। ठीक है, इसकी लंबाई कितनी होती है? बत्तीस मीटर। तो बत्तीस मीटर लंबी और डेढ़ सौ टन तक वजनी होती है कौन? वेल। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सेकंड आ रहा है फ्रेंड्स, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, कौन सा भाग हाथी के गजदंत के रूप में बदलता है? Which part turns into an elephant gaze? Option है आपके रदर्नक, अग्रचवर्णक, दूसरा कृंतक या चवर्णक। तो कौन सा भाग जो है हाथी के गजदंत के रूप में बदलता है? कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन थर्ड, दूसरा कृंतक, सेकंड कैरेक्टर। ओके, दूसरा कृंतक होता है जो कि हाथी के गजदंत के रूप में बदलता है। ऑप्शन थर्ड जिनका आंसर आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि सबसे छोटा निम्न में से कौन सा है? Which of the following is the smallest bird? So, तो छो-, सबसे छोटा पक्षी जो है इनमें से कौन सा है? ऑप्शन है आपके कबूतर, तोता, गुंजन पक्षी या घरेलू गौरैया। इनमें से बताएं सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन थर्ड, गुंजन पक्षी, हमिंग बर्ड। ठीक है, तो गुंजन पक्षी जो है ये इनमें से सबसे छोटा पक्षी होता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है फ्रेंड्स, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, आभासी फल का एक उदाहरण है। An example of a virtual fruit is. तो इनमें से आभासी फल का उदाहरण कौन सा है? सेब, अमरूद, आम, टमाटर, बताएं। चलिए, तो आभासी फल को असत्य या फॉल्स फ्रूट भी बोलते हैं। ठीक है, आभासी फल को क्या बोलते हैं? झूठा फल या असत्य फल भी बोलते हैं। और इनमें से जो सेब है, एप्पल, ये एक जो है आभासी फल है। ओके, तो ऐसे फलों को जो है असत्य फल बोलते हैं जो कि जो अंडाशय के अतिरिक्त पुष्प के अन्य भाग जैसे पुष्पासन, बाह्य दल इत्यादि में भी फल बनने में भाग लेते हैं, तो इनको क्या बोलते हैं? असत्य फल। अब सेब हो गया, ठीक है, ये क्या होता है? ये असत्य फल का उदाहरण होता है। क्लियर? चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका कि शिकार, परभक्षियों या बाधाओं का पता लगाने के लिए चमगादड़ अथवा डॉल्फिन किस परिघटना का प्रयोग करते हैं? Which phenomenon do bats और dolphins used to locate prey, predators और ऑब्स्टेकल्स? ऑप्शन है आपके ध्वनि का अपवर्तन, विस्पंदों का बनना, ध्वनि का प्रकीर्णन या प्रतिध्वनि निर्धारण। बताएं तो इसमें से किसका प्रयोग करते हैं तो चमगादड़ और डॉल्फिन, बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, प्रतिध्वनि निर्धारण, इको डिटर्मिनेशन। किसका करते हैं? तो ये प्रतिध्वनि निर्धारण का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन फोर जिनका भी आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि घास का सबसे लंबा, घास का सबसे लंबा और सबसे मोटा प्रकार है। The tallest and thickest type of grass is. Option है आपके अल्फा अल्फा, चारा, बांस या लाइकेन। बताएं कि घास का सबसे मोटा और लंबा प्रकार कौन सा है। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, बांस। तो बांस जो होता है बैम्बू, ये घास की प्राणी, जो घास के श्रेणी में आता है और ये जो सबसे लंबा और मोटा प्रकार होता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, बंद गोभी का खाद्य अंश होता है। The edible part of cabbage is. तो फल, संघनित पुष्प, कायिक कलिका, पुष्प समूह, इन्हीं तीन में से बताएं कि बंद गोभी का खाद्य अंश कौन सा होता है। ये होती है कायिक कलिका, सोमैटिक बड। तो जो कायिक कलिका होती है ये बंद गोभी का खाद्य अंश होता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। साथियों आपका अगला प्रश्न है कि कोलंबा लीविया, तो कोलंबा लीविया किसका वैज्ञानिक नाम है? Columba livia is the scientific name of. Option आपके कपोत, सर्प, खरगोश या शार्क। कमेंट करें कोलंबिया लीविया किसका जो है वैज्ञानिक नाम है।
चलिए, तो कोलंबा लीविया जो है कपोत का वैज्ञानिक नाम होता है। किसका? कपोत का। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फर्स्ट आया है, वेरी गुड, कपोत। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। आपका अगला क्वेश्चन है, अस्थियां किसमें वलित होती हैं? What are the bones in. तो अस्थियां किसमें वलित होती हैं? ऑप्शन है आपकी मछलियों में, उभयचरों में, सरीसृपों में या पक्षियों में। बताएं अस्थियां किसमें वलित होती हैं? तो अस्थियां जो हड्डियां होती हैं पक्षियों में वलित होती हैं। किसमें? इन बर्ड्स, तो ये पक्षियों में वलित होती हैं। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर, पक्षियों में। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पौधा कीट पकड़ता है? Which plants catch insect. ये क्वेश्चन भी डिस्कस किया गया है। ऑप्शन है आपके ऑस्ट्रेलियन एकेशिया, स्माइलैक्स, नेपेथेंस या नीरियम। बताएं इनमें से कौन सा पौधा कीट पकड़ता है? देखिए ये जो नेपेथेंस होता है, कौन सा? नेपेथेंस। तो नेपेथेंस एक ऐसा पौधा है जो कि कीट पकड़ता है। इसको जो घटपर्णी के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, किसको? इस पौधे को जो घटपर्णी पौधे के नाम से भी जाना जाता है। और नेपेथेंस जो है कीट भक्षी पौधा है। ओके, सो ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन थर्ड आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। घटपर्णी यानी कि पिक्चर प्लांट्स भी कहते हैं इनको। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि बिच्छू का विष कहां पर होता है? Where is the scorpion venom. तो पैरों में, हाथ में, मुंह में या डंक में? बताएं कि भिक्षु का जो बिच्छू का जो विष होता है वेनम, ये कहाँ होता है? आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, डंक में। बिच्छू का विष कहाँ पे होता है? डंक में होता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन फोर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि मुक्त जीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण सूक्ष्म जीवों का नाम है। The name of free living nitrogen fixing microorganism is. तो मुक्त जीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण सूक्ष्म जीवों का नाम क्या है? ऑप्शन है आपके राइजोबिया, मृदा कवक, वाहिकामय कूर्चकी कवक मूल, नील हरित शैवाल। कमेंट करें। क्वेश्चन आपका आपका हम फिर से पढ़ते हैं कि मुक्त जीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण सूक्ष्म जीवों का नाम क्या है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। कौन है? तो ये है नील हरित शैवाल। एक सेकेंड, यस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर, नील हरित शैवाल। चलिए अगला क्वेश्चन आपका, इस पृथ्वी के अपमार्जक कौन है? Who are the scavengers of this earth. इसको भी कई बार डिस्कस किया गया है। बताएं इस पृथ्वी के अपमार्जक कौन है? पशु, पक्षी, मृदा और जल, या जीवाणु और कवक। बताएं इस पृथ्वी के अपमार्जक कौन है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, जीवाणु और कवक, बैक्टीरिया एंड फंगी। तो जीवाणु और कवक इस जो है पृथ्वी के अपमार्जक हैं। Okay, option four is the right answer of this question. पिछला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स एक बार। इसमें पूछा गया था कि मुक्त जीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण सूक्ष्म जीवों का नाम है। देखिए ये राइजोबिया का होता है। Okay, option first is the right answer of this question. Clear? चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि पक्षियों में प्रायः एक ही क्या होता है? डिस्कस किया क्वेश्चन है, बताएं कि पक्षियों में प्रायः एक ही क्या होता है? Birds are often the same, what happens? Kidney, फेफड़ा, वृषण, अंडाशय। बताएं पक्षियों में प्रायः एक ही क्या होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, अंडाशय, ओवरी। क्लियर? चलिए आप लोग अपने क्लास को शेयर करते रहें। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि कोहरे में निम्नलिखित में से कौन सा कोलाइडी तंत्र अभिव्यक्त होता है? Which one of the following colloidal system is represented by fog? तो कोहरे में निम्नलिखित में से कौन सा कोलाइडी तंत्र अभिव्यक्त होता है बताएं। ऑप्शन है आपके गैस में द्रव, द्रव में गैस, गैस में ठोस या द्रव में द्रव। कमेंट करें।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, <clears throat> गैस में द्रव। ठीक है, लिक्विड इन गैस, तो गैस में द्रव होता है। ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका, गैस में द्रव। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि निम्नांकित में से किसमें टेप रिकॉर्डर की टेप लेपित रहती है? By which of the following is the tape of tape recorder is polished? तो नीला थोथा, फेरोमैग्नेटिक चूर्ण, जिंक ऑक्साइड या पारा। तो किसमें जो है टेप रिकॉर्डर की टेप है वो लेपित रहती है? कमेंट करें। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, फेरोमैग्नेटिक चूर्ण। किसमें? फेरोमैग्नेटिक चूर्ण में। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए फ्रेंड्स, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, फेरोमैग्नेटिक चूर्ण में। क्लियर? चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि वह ताप जिस पर कोई ठोस वस्तु अपनी ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तित हो क्या कहलाती है? What is the temperature at which a solid object change from its solid state to its liquid state? तो वह ताप जिस पर कोई ठोस वस्तु अपनी ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तित हो क्या कहलाती है, बताएं। ऑप्शन हैं आपके वाष्पीकरण, गलनांक, ऊर्ध्वपातन या प्लाज्मा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गलनांक यानी कि मेल्टिंग पॉइंट। तो वह ताप जिस पर कोई ठोस वस्तु अपनी ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तित हो, इसको हम गलनांक बोलते हैं। ठीक है, ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया द्वारा जल तरल अवस्था से गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाता है? By which of the following process does the water change liquid, sorry, water change from liquid state to gaseous state? Options हैं आपकी संघनन और ऊर्ध्वपातन, वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन, ऊर्ध्वपातन और वाष्पीकरण, या स्थानांतरण और वाष्पोत्सर्जन। बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन। ठीक है, तो ये वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया से जो जल होता है ये तरल अवस्था से गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है कि पृथ्वी पर दूरस्थ वस्तुओं को देखने के लिए प्रयुक्त उपकरण है। The instrument used to see distant object on the earth is. तो पार्थिव दूरदर्शक, खगोलीय दूरदर्शक, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी या आवर्धक लेंस। पृथ्वी पर दूरस्थ वस्तुओं को देखने के लिए किस लेंस का यूज, सॉरी, किस उपकरण का प्रयोग होता है बताएं। ये पार्थिव दूरदर्शक होता है, ठीक है, टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप। ऑप्शन ए जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, ठीक है। चलिए, पार्थिव दूरदर्शक। अगला प्रश्न है, साबुन के बुलबुले पर श्वेत प्रकाश डालने से रंग दिखाई देते हैं, इसका कारण है। Colour appear when white light is thrown on a soap bubble, this is due to. ऐसा किस कारण से होता है? विवर्तन, ध्रुवण, व्यतिकरण या परावर्तन? पता है, ऐसा व्यतिकरण के कारण होता है, ठीक है। किसके कारण? व्यतिकरण के कारण। चलिए फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है, अवतल लेंस से हमेशा निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिबिंब बनता है? Which of the following image is always formed by a concave lens? बताएं। तो वास्तविक और सीधा, आभासी और सीधा, वास्तविक और अ-, अ-, अशोशीर्ष, अधोशीर्षी या आभासी और अधोशीर्षी, बताएं। तो अवतल लेंस से हमेशा फ्रेंड्स याद रखेंगे आभासी और सीधा, वर्चुअल एंड इरेक्ट, तो आभासी और सीधा जो है प्रतिबिंब बनेगा। ऑप्शन बी जिनका आंसर आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि दूरस्थ स्थानों पर विद्युत चुंबकीय तरंग भेजने वाला पहला वैज्ञानिक है। Very good question. The first scientist to send electromagnetic waves to distance place is James Clerk Maxwell, Heinrich Hertz, Thomas Alva Edison, John Logie Baird. दूरस्थ स्थानों पर विद्युत चुंबकीय तरंग भेजने वाले पहले वैज्ञानिक कौन हैं बताएं। यह जेम्स क्लर्क मैक्सवेल। कौन है? James Clerk Maxwell. Option A is the right answer of this question. अगला प्रश्न है कि फ्रिक्शन कोण और रिपोज, सॉरी, रिपोज कोण निम्नलिखित में से किस रूप में होता है? Friction angle and repose angle are which of the following form. एक दूसरे के समान, एक दूसरे के समान नहीं, एक दूसरे के समानुपातिक, इनमें से कोई नहीं। फ्रिक्शन कोण और रिपोज कोण किस रूप में होता है बताएं। एक दूसरे के समान होते हैं, सिमिलर टू ईच अदर, ठीक है, एक दूसरे के समान। चलिए अगला प्रश्न, लेंस किससे बनता है? What is lens made of? Pyrex कांच, फ्लिंट कांच, साधारण कांच या कोबाल्ट कांच? बताएं कि लेंस का निर्माण किससे होता है।
तो फ्लिंट या फूलिंट कांच, फ्लिंट, फ्लिंट या फूलिंट कांच द्वारा लेंस का निर्माण होता है। ओके, अगला प्रश्न है कि एमआरआई मशीन में निम्नलिखित में किसका प्रयोग किया जाता है? Which of the following is used in MRI machine? ध्वनि तरंग, एक्स किरणें, पराश्रव्य तरंग या चुंबकीय तरंग। एमआरआई मशीन में किसका यूज होता है? मैग्नेटिक वेव यानी कि चुंबकीय तरंगों का यूज होता है एमआरआई मशीन में। Okay, option D is the right answer. Friends, अगला प्रश्न है, कैमरे के प्रतिबिंब की तीक्ष्णता निम्नलिखित में से कौन तय करता है? Which of the following determines the sharpness of the image of camera? तो द्वारक, उद्भासन का समय, लेंस की फोकस दूरी या कैमरा का आकार। इसमें आपसे पूछ रहा है कि कैमरे के प्रतिबिंब की जो तीक्ष्णता होती है, ठीक है, जो शार्पनेस होती है, इसको कौन तय करता है? इसको तय करता है द्वारक यानी कि आर्पचर। ओके, चलिए फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है कि 20,000 हर्ट्ज की आवृत्ति वाली ध्वनियाँ को कहते हैं। बताएँ कि बीस हजार, सॉरी, बीस हर्ट्ज से, ठीक है, तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक की जो ध्वनियाँ होती हैं इनको क्या बोलते हैं? श्रव्य ध्वनियाँ, पराश-, पराश्रविकी, अवश्राविकी या मेगासोनिक्स। कमेंट करें। इनको श्रव्य ध्वनियाँ कहते हैं। Okay, option A is the right answer of this question. चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है धातुओं के टुकड़े को टांका लगाने वाला मिश्रण होता है। Solder used in soldering metal pieces consist of any alloy of. तो धातुओं के टुकड़े को टांका लगाने वाला मिश्रण कौन होता है? टिन तथा जिंक, टिन और सीसा, जस्ता और सीसा का, जस्ता और तांबे का। बताएँ कि धातुओं के टुकड़े को टांका जो लगाता है, ठीक है ना, तो टांका लगाते हैं हम लोग, ये किसका एक मिश्रण होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, टिन तथा सीसे का। किसका मिश्रण होता है फ्रेंड्स? तो ये जो टिन और सीसे का मिश्रण होता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका कि इलेक्ट्रॉनिकी में सोल्डरिंग प्रक्रिया में सोल्डर के रूप में प्रायः कौन से पदार्थ प्रयोग में लाए जाते हैं? Which are the materials generally employed as solder in soldering operation in the electronics? Option है आपकी लोहा तथा टिन, सीसा तथा टिन, एल्यूमिनियम तथा सीसा या एल्यूमिनियम तथा लोहा। बताएँ।
तो टिन, सॉरी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, टिन और सीसा होता है, सीसा तथा टिन। क्लियर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, सीसा तथा टिन। चलिए अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों के चारों ओर चारों क्वांटम नंबरों का चारों क्वांटम नंबर सर्वसम नहीं होते या है। तो परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों के चारों क्वांटम नंबर सर्वसम नहीं होते, ये किसका नियम है? हुंड का नियम, पॉली का एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, हाइजेनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल या अवोगाद्रो का नियम। तो ये पॉली का एक्सक्लूजन प्रिंसिपल अर्थात पॉली का सिद्धांत कहता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन बी चुना हुआ है तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका। ठीक है, पॉली का एक्सक्लूजनल प्रिंसिपल यानी कि सिद्धांत। ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन बी आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि परमाणु के न्यूक्लियस में पाए जाने वाले मूल कण होते हैं। The basic particles found in the nucleus of an atom are. Option है आपके electron proton, proton neutron, neutron electron, neutron positron. बताएं कि परमाणु के न्यूक्लियस में पाए जाने वाले मूल कण कौन से होते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन। ठीक है, कौन से होते हैं फ्रेंड्स, कौन से मूल कण होते हैं? ये न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, उनका बिल्कुल सही आंसर है neutron and electron is the right answer. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि किसी परमाणु में परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, energy of an electron revolving in atom. तो किसी परमाणु में परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा कैसी होगी? ऋणात्मक नहीं हो सकती, का शून्य अधिक कोई भी मूल्य नहीं हो सकता, का शून्य से अधिक कोई भी मूल्य नहीं हो सकता। अगला ऑप्शन है आपका कभी धनात्मक नहीं हो सकती या सदा धनात्मक होती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कभी धनात्मक नहीं हो सकती, कैन नेवर बी पॉजिटिव। तो किसी परमाणु में परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की जो ऊर्जा होती है वो कभी धनात्मक नहीं हो सकती। ओके, ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है कि चालन बैंड इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता छिद्रों से अधिक होती है क्योंकि the mobility of conduction band electrons is greater that greater that than the holes because किसी बैंड से चालक चालन बैंड इलेक्ट्रॉनों की जो गतिशीलता होती है वो छिद्रों से अधिक होती है। ऐसा किस कारण होता है? क्योंकि वे हल्के होते हैं, उनकी टक्कर कम बार होती है। अगला ऑप्शन है आपका, उनमें ऋणात्मक आवेश होता है या उन्हें गतिशील होने के लिए कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन बी कि उनकी टक्कर कम बार होती है, they collides less less often. Okay, तो फ्रेंड्स ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है आपका, आपका कि किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है उसके, बताएं। The chemical behaviour of an atom depend on its. Option है आपकी न्यूक्लियसों में प्रोटॉनों की संख्या पर, न्यूक्लियस में प्रोटॉनों की संख्या पर, न्यूक्लियस के गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर, या न्यूक्लियस में इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर। बताएं किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार किस पर निर्भर करता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, न्यूक्लियस के गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर, on the number of electrons moving around the nucleus. ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, किसी तत्व के समस्थानिकों के बीच अंतर किनकी भिन्नता संख्या की उपस्थिति के कारण होता है। The difference between isotopes of an element is due to presence of. Option है आपके प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन या फोटॉन। कमेंट करें। तो किसी तत्व के समस्थानिकों के बीच अंतर जो है न्यूट्रॉनों की भिन्न संख्या की उपस्थिति के कारण होता है। ठीक है, ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन बी आया हुआ है इस क्वेश्चन में, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, neutron is the right answer of this question. चलिए अगला प्रश्न है कि नाभिक के बिना एक परिपक्व स्तनाग्र कोशिका है, a mature strand strand cell without a nucleus is. तो कौन सी जो है कोशिका नाभिक के बिना एक परिपक्व है? ऑप्शंस हैं आपके लसिकाणु, लोहित कोशिका, शुक्राणु या अंड कोशिका। बताएं।
ये होती है लोहित कोशिका, आयरन सेल। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने ऑप्शन बी चुना हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, आणविक कक्षा का अभिन्यास किससे नियंत्रित होता है? What controls the orientation of molecular orbitals? तो मुख्य क्वांटम संख्या, चुंबकीय क्वांटम संख्या, दिगंशी क्वांटम संख्या, सॉरी प्रचक्रण क्वांटम संख्या, दिगंशी क्वांटम संख्या, बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चुंबकीय क्वांटम संख्या। ठीक है, option B is the right answer, magnetic quantum number. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्नलिखित में से कौन तय करता है? Which of the following determines the chemical properties of an element? Options हैं आपके इलेक्ट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या, प्रोटॉनों की संख्या या उपयुक्त सभी। तो किसी तत्व के रासायनिक गुण कौन तय करता है बताएं। ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉनों की संख्या, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, ऑप्शन ए जिनका आंसर आया इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। तो किसी तत्व के रासायनिक गुण जो है इलेक्ट्रॉनों की संख्या तय करते हैं। क्लियर? चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, किस न्यूक्लियर में, किस न्यूक्लियर कण में कोई द्रव्यमान और कोई आवेश नहीं होता किंतु प्रचक्रण होता है? Which nuclear particles has no mass and no charge but does it spins? Proton, न्यूट्रॉनो, meson, electron. तो ये कौन होता है बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, न्यूट्रियानो। ठीक है, तो किस न्यूक्लियर में कोई जो है द्रव्यमान नहीं होता, क्योंकि द्रव्यमान और आवेश नहीं होता किंतु प्रचक्रण होता है न्यूट्रियंस में। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आया है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, 106 तत्व की खोज किसने की थी बताएं। Who discovered the element 106? तो रदरफोर्ड, सीबॉर्ग, लॉरेंस या क्रुस्टोव। बताएं दोस्तों कि 106 तत्वों की खोज किसने किया था।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, Seaborg. Option B जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए फ्रेंड्स, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, ये किसने किया था इसकी खोज? सीबॉर्ग ने। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है पदार्थ होना चाहिए, पदार्थ का परमाणु सिद्धांत, मैटर। ठीक है, तो पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? Who propounded the atomic theory of matter. तो पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया बताएं। ऑप्शन हैं आपके आवोगाद्रो, डाल्टन, न्यूटन या पास्कल। ऑप्शन बी डाल्टन। ठीक है, तो याद रखेंगे फ्रेंड्स कि अवोगा सॉरी पदार्थ का जो परमाणु सिद्धांत है ये डाल्टन ने प्रतिपादित किया था। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, डाल्टन। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला आपका सेम क्वेश्चन है कि रासायनिक दृष्टि से सिंदूर है, तो ये क्या होता है? पोटेशियम सल्फाइड होता है। ठीक है, इसमें ऑप्शन में आपके नहीं दिया गया है। ठीक है, तो याद रखेंगे रासायनिक दृष्टि से फ्रेंड्स जो सिंदूर होता है क्या होता है, तो ये होता है, एक सेकेंड, सॉरी, ये जो है पोटेशियम सल्फाइड नहीं होता है, ये मर्क्यूरिक सल्फाइड होता है। ठीक है, यानी कि मरकरी सल्फाइड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मर्क्यूरिक सल्फाइड। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि माचिस बनाने में निम्न मुख्य वस्तुओं में से किसका प्रयोग किया जाता है, बताएं। Which one of the following element is used to produce match sticks. तो माचिस बनाने में किसका प्रयोग करते हैं बताएं। आपके ऑप्शंस हैं ग्रेफाइट, फास्फोरस, सिलिकॉन या सोडियम। बताएं कि माचिस बनाने में किसका यूज किया जाता है। चलिए इस क्वेश्चन का right answer friends option B हो जाएगा हमारा। ठीक है, फास्फोरस। तो माचिस बनाने में किसका प्रयोग करते हैं? ये फास्फोरस का प्रयोग किया जाता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। तो माचिस बनाने में प्रायः फास्फोरस का प्रयोग किया जाता है, याद रखें। ठीक है, ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न कि सड़कों पर काम करने वाला, चलिए कुछ मिसप्रिंट लग रहा है। देखिए इस प्रश्न में आपसे पूछ रहा है कि सड़क, सड़कों पर काम करने निकला, ठीक है, यस, सड़कों पर काम करने निकला कलाई वाला बर्तनों को चमकदार रूप देने हेतु एक चमकदार चांदी समान तत्व का प्रयोग रगड़ने हेतु करता है। यह तत्व किसका बना होता है बताएं? जो तत्व होता है किसका बना होता है? जस्ता, टिन, सीसा या एल्यूमिनियम। तो जिंक यानी कि जस्ता का बना हुआ होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, जिंक यानी कि जस्ता का। ओके, ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन ए आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि अब तक निम्नलिखित रसायनों में से कौन सा कृत्रिम बादल बनाने के लिए प्रयुक्त किया जाता रहा? Till now which of the following chemical is used to create artificial cloud? Option हैं आपके पोटेशियम नाइट्रेट, भारी जल, सल्फर आयोडाइड या सिल्वर आयोडाइड। बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सिल्वर आयोडाइड। किसका यूज करते हैं? तो सिल्वर आयोडाइड का। ओके, ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन डी आया है इस क्वेश्चन में, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, silver iodide is the right answer. चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा रसायन कृत्रिम वर्षा में प्रयोग होता है? Which of the following chemical is used in the artificial rain? Option है आपके silver iodide, potassium chlorate, calcium carbonate, zinc iodide. तो कौन सा रसायन कृत्रिम वर्षा में प्रयोग होता है बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सिल्वर आयोडाइड। ठीक है, तो कृत्रिम वर्षा में किसका प्रयोग करते हैं? तो सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग करते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A, silver iodide का। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, कृत्रिम वर्षा हेतु प्रयुक्त पदार्थ है। तो silver bromide, ammonium nitrate, silver iodide, ये उपयुक्त सभी। तो अभी डिस्कस किया गया है इस क्वेश्चन के बारे में, कृत्रिम वर्षा कराने के लिए सिल्वर आयोडाइड का यूज करते हैं। ठीक है, किसका फ्रेंड्स प्रयोग करते हैं? तो सिल्वर आयोडाइड का। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सी आया है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न है कि नदी में जल प्रदूषण के निर्धारण के लिए घुली हुई मात्रा मापी जाती है। The water pollution in river is determined by measuring the dissolved amount of. तो बताएं, क्लोरीन की, नाइट्रोजन की, ओजोन की या ऑक्सीजन की। तो नदी में जल प्रदूषण के निर्धारण के लिए उसमें किस चीज की घुली हुई मात्रा को मापते हैं बताएं। ऑप्शन डी, इसमें ऑक्सीजन की मात्रा को मापते हैं। किसकी? ऑक्सीजन की मात्रा को। ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन डी आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, ऑक्सीजन की मात्रा को मापते हैं उसमें। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि हाल ही में सीरिया के गृह युद्ध में रासायनिक हथियार का प्रयोग हुआ, इसमें कौन सा रसायन प्रयुक्त हुआ था बताएं। सीरिया में कौन से रसायन का यूज किया गया था? Mustard gas, chlorine gas, methyl isocyanate gas या सरीन गैस। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सरीन गैस। किसका यूज किया गया? सरीन गैस का। ऑप्शन डी जिनका आंसर आया है सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए माय डियर फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सा फोटोग्राफी में तथा एक एंटीक्लोर के रूप में भी प्रयुक्त होता है? Which of which one of the following substance is used in photography and also an as an antichlor. Options हैं आपके chrome red, sodium thiosulphate, hydrogen sulphide या कैलोमल। तो कौन सा एक पदार्थ होता है जो कि फोटोग्राफी में तथा एक एंटीक्लोर के रूप में प्रयुक्त होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, sodium thiosulfate. Okay, तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option B, sodium thiosulfate. Okay, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व है। Useful element in photography is silver nitrate, silver bromide, sulphuric acid या साइट्रिक एसिड। बताएं कि फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व कौन सा है।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, silver bromide. ठीक है, तो फोटोग्राफी में कौन सा तत्व उपयोगी है? सिल्वर ब्रोमाइड होता है। ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन बी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, silver bromide is the right answer of this question. अगला प्रश्न कि फोटोग्राफी की प्लेट पर निम्नलिखित में से किसकी परत चढ़ाई जाती है? Which one of the following is coated on a photographic plate? Option है आपके silver oxide, silver bromide, silver chloride, silver iodide. बताएं फोटोग्राफी की प्लेट पर कौन सी परत चढ़ाई जाती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सिल्वर ब्रोमाइड। किसकी परत चढ़ाते हैं फ्रेंड्स? याद रखेंगे सिल्वर ब्रोमाइड की परत जो है चढ़ा इसको चढ़ाते हैं। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आया है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए किया जाता है? Which of the following substance is used in glazing the pottery? Option है आपके alum, calomel, zinc chloride, zinc oxide. Friends फटाफट से बताएं कि किस पदार्थ का उपयोग बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए किया जाता है। ये जिंक ऑक्साइड का करते हैं। देखिए इसमें जिंक क्लोराइड भी लिखा हुआ है और जिंक ऑक्साइड भी, आप याद रखेंगे इसमें जिंक ऑक्साइड का यूज करते हैं। ऑप्शन डी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, जिंक ऑक्साइड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि व्यक्ति का रक्तचाप 140 एम एच यानी कि एच जी है, ठीक है, तो इस उल्लेख में एच जी से क्या तात्पर्य है? तो एम एच यानी 140 एम एच एच जी है। एच जी का अर्थ क्या होगा? हाइड्रोजन से, मरकरी से, हाइग्रोमीटर से या हीलियोग्राफ से? देखिए इसमें जो एच जी का अर्थ निकलेगा ये मरकरी से निकलेगा। किससे? मरकरी से। ओके, ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
तो फ्रेंड्स आज की हमारी इस क्लास में इतना ही। तो कुछ क्वेश्चन आपके साइंस में जो है जीव, जीव विज्ञान के अलावा फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी डिस्कस किए गए हैं। चलिए, तो जो सेशन है हमारा आज का ये पे खत्म होता है। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो आशा करेंगे जो क्लास है आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। जिन भी लोगों ने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया है, सब लोग क्लास को लाइक करें और सब लोग क्लास को अपने शेयर करें। जो लोग क्लास में अभी आए हुए हैं वो लोग क्लास को स्टार्टिंग से ज़रूर देखें। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूं आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तो तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें। Take care friends, bye bye. जय BSA, जय BSA क्लास।
सब लोग क्लास को अपने सपोर्ट करें, शेयर करें और अपने क्लास में 500 प्लस लाइव स्टूडेंट्स लेके आएँ। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की क्लास को। अगर आपको क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले अपनी क्लास को अपने शेयर कर दें। आपका पहला प्रश्न है कि जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया, तो जीवाणु की वृद्धि इसके द्वारा मापी जाती है। The growth of bacteria is measured by. Option है आपके रुधिर कोशिका मापी, स्पेक्ट्रमी प्रकाश मापी, कैलोरी मापी या वृद्धि मापी। तो बताएं कि जीवाणु की जो वृद्धि है इसको किससे मापते हैं?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वृद्धि मापी। ठीक है, तो जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया की जो वृद्धि है ये किसके द्वारा मापते हैं? इसको वृद्धि मापी के द्वारा मापते हैं। ऑप्शन डी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि झींगे के हृदय में, in the heart of prawns, तो झींगे के हृदय के संबंध में कौन सा कथन इनमें से सही है? कि बिल्कुल रक्त नहीं होता। अगला ऑप्शन है आपका बी, ऑक्सीजनित रक्त होता है, ऑक्सीजनित रक्त होता है, या मिश्रित रक्त होता है। बताएं झींगे के हृदय में किस प्रकार का रक्त होता है, कमेंट करें। चलिए तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, ऑक्सीजनित रक्त होता है, हैज ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ठीक है, झींगे के हृदय में ऑक्सीजनित रक्त होता है। ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन में, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, हीमोग्लोबिन एक ऐसा, haemoglobin is a respiratory pigment of all the following except in larva, यानी कि हीमोग्लोबिन एक ऐसा श्वसन वर्णक है जो निम्नलिखित में लार्वा के अलावा सभी रजकियों में पाया जाता है। तो किस प्रकार का एक पता है कि वो लार्वा, लार्वा के अलावा सभी रजकियों में पाया जाता है, मतलब वो कौन है? लेप्रे, एसिडिया, एल मछली, ये टोड। देखिए हीमोग्लोबिन एक ऐसा श्वसन वर्णक है, ठीक है, जो एल मछली में, जो एल मछली में लार्वा के अलावा सभी रजकियों में पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन आया आपके सामने कि निम्नलिखित में से किसमें रक्त नहीं होता लेकिन श्वास प्रश्वास होता है? Which of the following does not contain blood but breathes? तो मछली, केचुआ, हाइड्रा, कॉकरोच। तो किसमें रक्त नहीं होता है लेकिन श्वास प्रश्वास होता है, बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, hydra. Okay, option C जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, very good, hydra is the right answer. चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन आपके सामने बहुत अच्छा है। प्रश्न है कि कॉकरोच के लार्वा को क्या कहते हैं? What is, what are cockroach larva called? इल्ली, निम्फ, मैगट, भृंगक। इनमें से बताएं कॉकरोच के लार्वा को क्या कहा जाता है? तो कॉकरोच के लार्वा को निम्फ कहते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। ओके, तो कॉकरोच के लार्वा को फ्रेंड्स क्या बोलते हैं, याद रखेंगे, इसको हम निम्फ के नाम से जानते हैं। ओके, ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। कॉकरोच के लार्वा को निम्फ के नाम से जानते हैं, तो ये आप याद रखेंगे। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, रेंगने और विस्पर-, विसर्पण करने वाली कशेरुकी जंतुओं के प्रकार को क्या कहते हैं? What are the types of vertebrates that crawl and crawl are called? Question अपना फिर से पढ़ लीजिए कि रेंगने और विसर्पण करने वाले कशेरुकी जंतुओं के प्रकार को क्या बोलते हैं? स्तनधारी, उभयचर, मृदुकवची या रेप्टिलिया? कमेंट करें। इसको रेप्टिलिया कहते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी आंसर। क्या बोलते हैं? रेप्टिलिया। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका कि माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री है। माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री इज तो दंदाड़ू, गोलाणु, सर्पिल या बीजाणु। बताएं माइक्रोबैक-, माइकोबैक्टीरियम लेप्री क्या है? चलिए इन्हीं दो में से बताएं कि माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री क्या है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दंदाणु। ठीक है फ्रेंड्स, माइकोबैक्टीरियम लेप्री क्या है? यह एक दंदाणु होता है। ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन में, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में किस उभयचर के जिह्वा नहीं होती? Which of the following amphibians does not have tongue? Options हैं आपके स्फिनोडॉन, सैलामेंडर, इथियोफिस या निक्यूटरस। बताएं कि किस उभयचर के जिह्वा नहीं होती।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इक्थियोफिस। ठीक है, तो इक्थियोफिस जो होता है एक ऐसा उभयचर होता है जिसके जिह्वा नहीं पाई जाती है, जीभ। ओके, ऑप्शन सी अगर आपने चुना है इस क्वेश्चन का आंसर, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी वास्तविक मछली है? Which of the following is the real fish? तो रजत मीनाब नहीं सिल्वर फिश, तारामीन स्टार फिश, कुरंजक सुरा या कवच प्राणी, इनमें से बताएं कौन सी एक वास्तविक मछली है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, कुरंजन सुरा यानी कि डॉग फिश, यह एक वास्तविक मछली है। Okay, so friends option C is the right answer of this question. Clear friends? चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, पूर्तिजीवी वे जीव हैं जो आहार के लिए निर्भर करते हैं। Organisms that depend on food for food, मतलब पूर्तिजीवी कौन से जीव होते हैं? ऑप्शन है आपके जीवित पादपों पर जो निर्भर करते हैं, जीवित जंतुओं पर, मृत और क्षयमान सामग्री पर, या अकार्बनिक रासायनिक यौगिकों, यौगिकों पर। तो पूर्तिजीवी कौन से जीव होते हैं जो किस पर निर्भर करते हैं? कमेंट करें। देखिए, पूर्तिजीवी वे जीव हैं, ठीक है, तो जो कि आहार पर, मृत और क्षयमान सामग्री पर निर्भर करते हैं। ठीक है, पूर्तिजीवी वे जीव होते हैं जो आहार के लिए मृत और क्षयमान सामग्री पर निर्भर करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन फ्रेंड डिस्कस किया गया है आपके सामने कि कीट एक प्राणी है जिसमें होता है, insect is an animal which has. Option है आपके तीन जोड़ी टांगे, चार जोड़ी टांगे, सिर, वक्ष और पेट, पंखों का जोड़ा एवं एंटीना। तो कीट की विशेषता बताएं क्या होती है, उसके शरीर की विशेषता क्या होती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीन जोड़ी टांगे, three pairs of legs. Okay, option A is the right answer of this question.
अगला प्रश्न कि विशालतम आकाशेरुकी है, इज द लार्जेस्ट इनवर्टिब्रेट। तो विशालतम आकाशेरुकी कौन है? स्पंज, मोलास्क, संधिपाद या शूलचर्मी? कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मोलस्क, इसको मृदु कवची बोलते हैं। यह एक विशालतम आकशेरुकी है। क्लियर? सो फ्रेंड्स, ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स की निमेटोस्टेटिस पाया जाता है, बताएं निमेटोस्टोटिस इज फाउंड, तो स्टारफिश में, एस्केरियस में, सेंटीपेड में या सी एनिमोन में? बताएं कि निमेटोस्टेटिस किसमें पाया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सी एनिनोम में। किसमें? तो सी एनिमोन में पाया जाता है। ऑप्शन डी जिनका आंसर आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, कान का पर्दा किस जीव में नहीं होता है? अभी डिस्कस किया गया था किसमें जीव नहीं होती, जिह्वा नहीं होती। अब बताएं कि कान का पर्दा किस जीव में नहीं होता है। Which animal does not have ear cover? Options हैं आपके सांप, कछुआ, टेट्रा या भेक। इन्हीं में से बताएं कि कान का पर्दा किन में नहीं पाया जाता है। ऑप्शन ए सांप। सांप में जो है कान का पर्दा नहीं पाया जाता, ये आप याद रखेंगे। Okay, option A is the right answer, snake. Okay, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन उत्सर्जक उत्पाद के रूप में यूरिक एसिड का उत्सर्जन करता है? तो अमीबा, तिलपिया, गौरैया या ऊंट। Which of the following emits uric acid as an excretory product? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, गौरैया, स्पैरो। ठीक है, कौन? तो गौरैया यानी कि स्पैरो करती है। ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका हृदय शिरायुक्त होता है? Which of the following has a venous heart? Option है आपके स्तनधारी, सरीसृप, मत्स्य या उभयचर। बताएं कि किसका जो हृदय, जो हृदय होता है ये शिरायुक्त होता है। ऑप्शन सी मत्स्य, ठीक है, जो मत्स्य होता है इस मछली, इनका हृदय जो शिरायुक्त होता है। अगला क्वेश्चन, अधिकांश क्रस्टेशिया की बाहरी त्वचा किस कार्बोहाइड्रेट से बनी होती है? What carbohydrate is the outer skin of most crustaceans made of? यानी कि अधिकांश क्रस्टेशिया की जो बाहरी त्वचा होती है वो किस कार्बोहाइड्रेट से बनी होती है? ऑप्शन है आपके सेलुलोज, गैलेक्टोज, काइटिन या स्टार्च। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी काइटिन। ठीक है, ये ऑप्शन किसकी बनी होती है? ये काइटिन की बनी होती है, याद रखेंगे। ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि शरीर का तापमान सहसा कम होने के कारण शरीर से अधिक ताप की हानि के फलस्वरूप अल्प ताप होता है। तो ऐसा जो होता है किसमें होता है? आ, बताएं। Hypothermia occurs as a result of loss exceed heat from the body due to low body temperature. Option है आपके मेढकों को, मानव को, छिपकलियों को या सांपों को। इन्हीं दो में से बताएं। मैं आपका हिंदी वाला क्वेश्चन फिर से रिपीट कर रहा हूँ। प्रश्न में आपसे पूछा कि शरीर का तापमान सहसा कम होने के कारण शरीर से अधिक ताप की हानि के फलस्वरूप अल्पताप होता है, तो ऐसा किसमें होता है बताएं। ये मानवों में होता है, तो ह्यूमंस। ओके, अगला प्रश्न है कि पत्ती जैसी संरचना वाली संगोलित ग्रंथि किसमें पाई जाती है बताएं। The conglobate gland having a leaf like structure is found in. तो पत्ती जैसी जैसी संरचना वाली संगोलित ग्रंथि किसमें पाई जाती है? ऑप्शन है आपके मादा कॉकरोच, नर कॉकरोच, नर एस्कारिस या मादा एस्कारिस। कमेंट करें।
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नर कॉकरोच। किसमें? ये मेल कॉकरोच या नर कॉकरोच में पाई जाती है। Option B is the right answer of this question. चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस पशु में पार्श्व रेखा संवेदी अंग नहीं होता? Which of the following animal does not having a lateral line sensory organ? तो लेबियो, कैटला, सी हॉर्स या मागुर। बताएं कि किसमें जो है पार्श्व रेखा संवेदी अंग किस पशु में नहीं होता है? ये सी हॉर्स में नहीं होता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला प्रश्न है आपका कि चूना पत्थर के ढांचे बनाने वाले छोटे छोटे समुद्री जीवों को क्या कहते हैं? What are the small sea creatures that make up limestone structures called? तो चूना पत्थर के ढांचे बनाने वाले छोटे छोटे समुद्री जीवों को क्या बोलते हैं? ऑप्शन है आपके क्लिमिनो सॉरी क्लिमिटोमोनस, फेरामिनिफेरा, मूंगा चट्टान या डायटम। इसको कोरल रीफ या मूंगा चट्टान के नाम से जानते हैं। ओके, कोरल रीफ या मूंगा चट्टान। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि शार्क में किस प्रकार की पूंछ पाई जाती है? What type of tail is found in shark? Option है आपके आद्यपाली पूंछ, समपाली पूंछ, विषमपाली पूंछ या द्विसमपाली पूंछ। बताएं कि शार्क में किस प्रकार की पूंछ पाई जाती है? ऑप्शन सी विषमपाली पूंछ। ठीक है, तो शार्क में जो फ्रेंड्स याद रखेंगे विषमपाली पूंछ पाई जाती है। ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, पांडा किसके कुल का होता है? What family does panda belong to? Kangaroo, सेही, whale या भालू? बताएं कि पांडा किसके कुल का होता है।
ठीक है, कुल अर्थात वंश, तो पांडा जो है ये भालू वंश का होता है, बियर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, भालू। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका फ्रेंड्स कि पक्षियों के पंख क्या होते हैं? What are the wings of the birds? तो रूपांतरित पश्च अंग, नई संरचना, अध्यावरणीय अपवृद्धि, रूपांतरित अग्र अंग। बताएं कि पक्षियों के पंख क्या होते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रूपांतरित अग्र अंग, मॉडिफाइड फोर आर्म। ओके, रूपांतरित अग्र अंग होते हैं ये। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पशु नमक का अधिक सेवन करता है? Which of the following animal consumes the most salt? भेड़, ऊंट, गधा, कुत्ता। चलिए इन्हीं में से आपको बताना है, समझ गए होंगे क्वेश्चन आपसे पूछी जो पूछ रहा है। बताएं सबसे अधिक सेवन नमक का जो है कौन करता है इनमें से। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऊंट। ठीक है, option B is the right answer. जो ऊंट है ये सबसे अधिक जो है नमक का सेवन करता है। ओके, चलिए, और क्वेश्चन आपसे ऐसे भी हमने डिस्कस किया है कि कौन सा वो पशु है जो कि नमक का अधिक सेवन करने के बाद भी उसको उच्च रक्तचाप, जिसको हाई ब्लड प्रेशर बोलते हैं, नहीं होता है, ये ऊंट ही होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका कि रुधिर है, द ब्लड is, तो संयोजी ऊतक, उपकला ऊतक, पेशीय ऊतक या प्रजनक ऊतक। बताएं कि रुधिर यानी कि ब्लड क्या है। तो रुधिर एक संयोजी ऊतक होता है, इट्स अ कनेक्टिव टिश्यू। रुधिर क्या होता है? यह एक संयोजी ऊतक होता है। ओके, ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन ए आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, रुधिर एक संयोजी ऊतक है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स कि जोंक, जोंक मवेशियों पर कैसा बाह्य परजीवी होता है? What type of external parasite is a leech on cattle? तो मांसभक्षी, सर्वभक्षी, रक्त पिपासु या तृणभक्षी। तो जोंक जो है मवेशियों पर कैसा बाह्य परजीवी होता है, कमेंट करें। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, ठीक है, रक्त पिपासु, ब्लड ड्रिंकर, क्या बोलते हैं इसको, रक्त पिपासु होता है जोंक मवेशियों पर, मवेशी अर्थात जो जानवर होते हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। फटाफट से अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स कि हवा से पनपने वाले प्राणियों को क्या कहते हैं? Good question. What are the air borne animals called? तो हवा से पनपने वाले प्राणियों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आपके खनिक या खननशील, वानस्पतिक, धावी या धावनशील या उड़नशील। तो हवा से पनपने वाले प्राणियों को क्या कहते हैं बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन बी वनस्पतिक, बोटैनिकल, ठीक है, तो इनको वनस्पतिक प्रणाली, अ, प्राणी कहते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि ब्रायोफाइट को प्रायः उभयचर पादप क्यों कहा जाता है? Why are bryophytes often called amphibians? वे मेढक जैसे लगते हैं, वे जल और थल दोनों में पाए जाते हैं, उनमें आवासीय अभिरुचि नहीं होती है, ये वे कीटों का भक्षण कर सकते हैं। तो ब्रायोफाइट को प्रायः उभयचर पादप क्यों बोलते हैं बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वे जल और थल दोनों में पाए जाते हैं। ठीक है, they are found in both in water and land. Okay, जल और थल दोनों में पाए जाते हैं। क्लियर। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, स्पंज क्या है? What is sponge? तो एक जीवाश्म, एक पादप, एक जंतु या एक कवक, बताएँ स्पंज क्या है?
स्पंज एक जंतु है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, स्पंज एक जंतु होता है, यानी कि एक एनिमल होता है, जीव होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, उच्चतर पौधे के बीज के पोषक ऊतक को क्या कहते हैं? What is the nutritive tissue of seed of higher plants called? प्रश्न अच्छा है, फिर से पढ़ लीजिए। उच्चतर पौधों के बीजों के पोषक ऊतक को क्या कहते हैं? ऑप्शन है आपके हाइपोकोटाइल, एम्ब्रियो, एंडोस्पर्म या न्यूसेलस। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एंडोस्पर्म। क्या बोलते हैं? एंडोस्पर्म। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है अमर बेल इनकी यानी कि कसकुटा क्या है? What is Amar bell और कसकुटा? ऑप्शन है आपके पूर्वजीवी, अधिपादप, मरुद्भिद या परजीवी। पता है कि अमर बेल क्या है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, परजीवी, पैरासाइट। ठीक है, तो अमरबेल के कसकुटा क्या है? तो यह एक परजीवी होता है। ऑप्शन डी जिनका आंसर आ रहा है सही उत्तर है उनका, परजीवी। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है पशुओं का, सॉरी, पशुओं का पशु महामारी रोग होता है। Animals epidemic disease of animals is caused by. देखिए पशुओं का जो पशु महामारी रोग होता है किससे होता है? कीड़ों द्वारा, जीवाणुओं द्वारा, विषाणुओं द्वारा या प्रोटोजोआ द्वारा? पता है कि विषाणु यानी कि वायरस के द्वारा होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, विषाणुओं या वायरस के द्वारा। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है, मूल परजीवी के रूप में व्यवहार करने वाला पौधा है। The plant that behaves a parent parasite is. तो मूल परजीवी के रूप में व्यवहार करने वाला पौधा कौन सा है? फाइटस, सेंटेलम, कस्कुटा या यूफोर्बिया? बताएं। देखिए जो कस्कुटा होता है, कस्कुटा ये होता है मूल परजीवी के रूप में, में व्यवहार करने वाला पौधा। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सी आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि स्वपोषित थैलोफाइटों वाले क्लोरोफिल को क्या कहते हैं? What is the chlorophyll of auto autotrophic thallophytes called? तो स्वपोषित थैलोफाइटों वाले क्लोरोफिल को क्या कहा जाता है? शैवाल, लाइकेन, फंजाई या ब्रायोफाइट? कमेंट करें। इनको शैवाल कहते हैं। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा ए। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है? Which organism monitor air pollution? Bacteria, lichen, शैवाल या फंजाई? पता है कि वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है? ये होता है लाइकेन। ओके, तो फ्रेंड्स देखिए जो लाइकेन होता है ये एयर पॉल्यूशन को मॉनिटर करता है, यानी कि यह जो है वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जिनका भी ऑप्शन बी आया हुआ है आंसर में, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, lichen is the right answer of this question. Okay, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, वर्गीकरण विज्ञान किससे संबंधित विज्ञान है? The taxonomy is a science related to what? तो वर्गीकरण विज्ञान का संबंध किससे है? ऑप्शन है आपके आकृति विज्ञान, शरीर रचना विज्ञान, वर्गीकरण या आर्थिक प्रयोग। बताएं कि वर्गीकरण विज्ञान का संबंध किससे है?
तो वर्गीकरण विज्ञान का संबंध है वर्गीकरण से, क्लासिफिकेशन से। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन सी चुना हुआ है तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। तो फ्रेंड्स, वर्गीकरण विज्ञान का संबंध है वर्गीकरण से। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि जल संवर्धन पौधों के कर्षण की एक विधि है जिसमें निम्न में से किसका प्रयोग नहीं किया जाता है। Water harvesting is a method of plant traction in which of the following is not used. जल संवर्धन जो है में प्रणाली में किसका प्रयोग नहीं करते हैं? जल, प्रकाश, रेत या मिट्टी? कमेंट करें। इसमें देखिए, इसमें मिट्टी का प्रयोग नहीं किया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, मिट्टी। अगला क्वेश्चन, मिट्टी के अपमार्जक कौन होते हैं? Who are the soil scavengers. तो मिट्टी के अपमार्जक कौन होते हैं बताएं? जीवाणु, विषाणु, शैवाल या कवक? तो मिट्टी के अपमार्जक बताएं कौन होते हैं। चलिए देखिए, मिट्टी के जो अपमार्जक होते हैं शैवाल होते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा सी। तो मिट्टी के अपमार्जक कौन होते हैं? ये शैवाल होते हैं। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके सामने की निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकाश संश्लेषी वर्णक नहीं है? Which of the following is not a photosynthetic pigment. तो पर्णहरित, क्लोरोफिल, फाइकोलिबिन, कैरोटीनॉइड या एंथोसाइनिन। इनमें से बताएं कि कौन सा एक प्रकाश संश्लेषी वर्णक नहीं है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एंथोसाइनिन। ठीक है, जो एंथोसाइनिन है ये एक प्रकाश वर्णक ऊतक नहीं होता है। ओके, ऑप्शन डी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य स्रोत लोहे का सर्वोत्तम स्रोत है? Which of the following food source is the best source of iron. तो सेब, चावल, नारंगी या गेहूं। तो कौन सा खाद्य स्रोत लोहे का सर्वोत्तम स्रोत है बताएं।
देखिए इसका आंसर आप लोग अपने होमवर्क में देंगे। देखिए पालक नाम सुने होंगे आप लोग, ठीक है, पालक, इसमें सबसे ज़्यादा आयरन मिलता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण का श्वसन, सॉरी प्रकाश संश्लेषण तथा श्वसन का सामान्य उत्पाद है। The common product of photosynthesis and respiration is, तो ग्लूकोज, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड या जल, बताएं। देखिए प्रकाश संश्लेषण और श्वसन इनका जो सामान्य उत्पाद है, प्रोडक्ट है, ये जल होता है, water. Okay, option D is the right answer of this question. चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि फर्न की सिंधरानी में कितनी ग्रीवा नाल कोशिकाएं पाई जाती हैं? How many cervical canal cells are found in the head of the fern? एक, दो, तीन या चार। पता है कि फर्न की सिंधरानी में कितनी ग्रीवा नाल कोशिकाएं पाई जाती हैं? अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करें। ऑप्शन ए एक, इसमें एक पाई जाती है। ऑप्शन ए जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, कैक्टस का उल्लेख किस रूप में किया जाता है? What is a cactus referred to as? तो जलोदभिद, समोद्भिद, मरुद्भिद या अधिपादप। तो कैक्टस का उल्लेख किस रूप में होता है बताएं। ऑप्शन सी मरुद्भिद, ठीक है। देखिए कैक्टस का उल्लेख मरुद्भिद के रूप में किया जाता है। ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ओके, मरुद्भिद। चलिए तो अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, पत्ती में खंभ मृदुतक का मुख्य प्रकार है। The main function of peduncle in the leaf is. अच्छा क्वेश्चन है, प्रश्न अपना दोबारा से पढ़ लीजिए कि पत्ती में खंभ मृदुतक का प्रमुख प्रकार क्या है। ऑप्शन है आपके वाष्पोत्सर्जन, चालन, श्वसन या प्रकाश संश्लेषण, बताएं।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस। पत्ती में खम मृदुता का जो दूसरा प्रकार है यह है प्रकाश संश्लेषण। ओके, ऑप्शन डी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, कौन सा एंजियोस्पर्म वाहिका रहित होता है? Which angiosperm is vascular? तो हाइड्रिला, ट्रोकोडेंड्रॉन, मक्का या गेहूं। तो कौन सा एंजियोस्पर्म वाहिका रहित होता है बताएं। ऑप्शन बी ट्रोकोडेंड्रॉन। कौन सा होता है? तो ट्रोकोडेंड्रॉन होता है, एक ऐसा एंजियोस्पर्म होता है जो कि वाहिका रहित होता है। क्लियर? ऑप्शन बी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, वेरी गुड। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, पर्णांग के बीजाणु, बीजाणु धानीधर पत्ते को क्या कहा जाता है? What is the sporangium leaf of foliage called? तो पर्णांग के बीजाणु धानीधर पत्ते को क्या बोलते हैं बताएं। ऑप्शन है आपके तनुशुल्क, सोरछद, बीजाणुधानी पुंज या बीजाणुपर्ण। ऑप्शन सी बीजाणुधानी पुंज। क्या बोलते हैं इसको? इसको बीजाणुधानी पुंज कहते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि पादप के फेफड़े हैं, प्लांट हैज लंग्स। पत्तियां, स्तंभ यानी कि तना, पुष्प या जड़। तो पत्तियों, अब सॉरी, जो पेड़ होते हैं पेड़ों का फेफड़ा किसको बोलते हैं? आसान क्वेश्चन है। तो पत्तियों को पादप का फेफड़ा कहते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, पत्तियों को पादप का फेफड़ा कहा जाता है, lungs of a plant. Okay, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, गूदेदार थैलेमस किस में खाने योग्य होता है? The pulpy thalamus is edible in what? तो गूदेदार जो थैलेमस होता है वो किस में खाने योग्य होता है? सेब, टमाटर, संतरा या आम?
ऑप्शन ए सेब। ऑप्शन ए जिनका आंसर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए, तो गूदेदार थैलेमस जो है सेब में खाने योग्य होता है। चलिए अगला प्रश्न, गन्ने की लाल सड़ांध किसके कारण बनती है? What causes red root sugar cane? आपके ऑप्शंस हैं अल्टरनेरिया अल्टरनेटा, अगला ऑप्शन है आपका फाइलो फाइलोफोथोरा इन्फेस्टेंस, अगला ऑप्शन है आपका कोलेट्रोट्राइम फेलेक्टेकम या सर्कोस्पोरा परसोनेटा। तो गन्ने की लाल सड़ांध किसके कारण से बनती है बताएं। ऑप्शन सी, ठीक है, कोलेंट्रोट्राइम फैलकेटम, इसके कारण से गन्ने की लाल सड़ांध बनती है। तो ऑप्शन सी अगर आप चुने इस क्वेश्चन का आंसर अपने, वेरी गुड। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है आपका कि समुद्री शैवाल से निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मिलता है? Which of the following element is obtained from the seaweed? तो आयोडीन, वेनेडियम, आर्गन या सल्फर। बताएं समुद्री शैवाल से कौन सा तत्व मिलता है? ऑप्शन ए आयोडीन। समुद्री शैवाल से कौन सा तत्व मिलता है? तो ये आयोडीन मिलता है। ऑप्शन ए जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि संतुलन की अनुभूति किससे होती है? What is the feeling of balance? Option है आपके प्रमस्तिष्कीय संतुलन, थैलेमस संतुलन, अनुमस्तिष्कीय संतुलन या मेरुरज्जु संतुलन। संतुलन की अनुभूति किससे होती है बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अनुमस्तिष्कीय संतुलन, सेरिब्रल बैलेंस। ठीक है, तो अनुमस्तिष्कीय संतुलन से होती है संतुलन की अनुभूति। ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है सही उत्तर है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, कीट भक्षी पौधे किस तत्व की कमी वाली मिट्टी में उगते हैं? Insectivorous plants grow in the soil lacking which element. तो कीटभक्षी पौधे किस तत्व की कमी वाली मिट्टी में उगते हैं बताएं। नाइट्रोजन, सोडियम, कैल्शियम या मैग्नीशियम। देखिए जो कीटभक्षी पौधे होते हैं ये नाइट्रोजन की पूर्ति करने के लिए कीटों का भक्षण करते हैं। जाहिर सी बात है जहाँ नाइट्रोजन की कमी होगी वहीं ये उगेंगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, नाइट्रोजन। चलिए देखते हैं इस क्लास का अब हम अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि दालें पादपों के इस कुल से प्राप्त होती हैं। तो दालें जो है पादपों के किस कुल से प्राप्त होती हैं बताएं। ऑप्शन है आपके लिलिएसी, अगला ऑप्शन है आपका लेग्यूमिनेसी, साइकेडेसी या कवक। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, Leguminosae. Okay, option B is the right answer of this question. अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा पादप क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, कौन सा पादप क्लोरोप्लास्ट डाई, डाइमॉर्फिज्म प्रदर्शित करता है? Which of the following plant shows chloroplast, chloroplast dimorphism? तो चुकंदर, धान, गेहूं या गन्ना। कमेंट करें। ऑप्शन डी गन्ना होता है। Okay, option D is the right answer of this question. चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि रेपसीड निम्नलिखित में से किससे संबंधित होता है? The rapeseed is, rapeseed is related to which of the following. तो रेपसीड का संबंध किससे है? अलसी, कॉफी, सरसों या काली मिर्च। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सरसों। ठीक है, तो फ्रेंड्स रेपसीड का संबंध किससे है? तो रेपसीड का संबंध सरसों से होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, सरसों। चलिए अगला प्रश्न है कि अलसी किससे प्राप्त होती है? Where does flaxseed come from? तो अलसी बताएं, अलसी किससे प्राप्त होती है? अंडी, अलसी, मूंगफली या तिल? बताएं अलसी जो है किससे प्राप्त होती है, कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अलसी। ठीक है फ्रेंड्स, अलसी किससे प्राप्त होती है? तो ये अलसी जो है ये अलसी से प्राप्त होती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा बी। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। डियर फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है कि मृदा रहित कृषि को क्या कहते हैं? What is soilless agriculture called? तो जल संवर्धन, आर्द्रता संवर्धन, रेशम उत्पादन या अंतराल फसलन। तो मृदा रहित कृषि को क्या कहते हैं बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जल संवर्धन। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे कि मृदा रहित, ठीक है, यानी मिट्टी रहित कृषि को क्या बोलते हैं? तो मृदा रहित कृषि को जल संवर्धन कहते हैं। ओके, ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन ए आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि सिनकोना का कौन सा भाग औषधि देता है? Which part of the cinchona lives the medicine? तो फलभित्ति, छाल, भ्रूणपोष या पत्तियां। बताएं सिनकोना का कौन सा भाग औषधि देता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, छाल। ठीक है, छाल औषधि देती है। अगला प्रश्न, वर्गीकरण का प्राकृतिक सिस्टम किस वनस्पति विज्ञानी ने प्रस्तुत किया था? Which botanist propose the natural system of classification? तो वर्गीकरण का प्राकृतिक सिस्टम किस वनस्पति विज्ञानी ने प्रस्तुत किया? भारतीय, जर्मन, स्वीडिश या ब्रिटिश? Option D, British.
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से पौधे के हार्मोन गलत युग्म में हैं? Which of the following plant hormone are in the wrong pair? Option है आपके abscisic acid, transpiration, auxin, apical dominance, cytokinins, senescence, gibberellin bud और सीड, सीड डॉर्मेंसी। इनमें से बताएं कौन से पौधे के जो हार्मोन्स हैं वो गलत युग्म में हैं। Option A abscisic acid, transpiration. अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि सिम्बायोटिक कीटाणु जो कि वातावरणीय नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी हैं किसमें पाया जाता है? The symbiotic germ which is responsible for the fixation of atmospheric nitrogen is found in. बताएं। ऑप्शन हैं आपके मटर में, गेहूं में, मक्का में, जई यानी कि ओट्स में। अच्छा क्वेश्चन बताएं कि सिम्बायोटिक कीटाणु जो कि वातावरणीय नाइट्रोजन के लिए के स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी हैं ये किसमें पाते हैं? इनको मटर में पाया जाता है। अगला प्रश्न फ्रेंड्स, कवक के अध्ययन को क्या कहा जाता है? What is the study of fungi called? Very good question. तो कवक के अध्ययन को क्या बोलते हैं? माइकोलॉजी, पैरासाइटोलॉजी, बैक्टीरियोलॉजी या इकोलॉजी? Option A mycology. तो कवक के अध्ययन को माइकोलॉजी कहते हैं। Option A is the right answer of this question. अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि एजोला डैश के लिए मृदा उर्वरता को बढ़ाता है। Increase soil fertility for azolla. Azolla किसकी खेती के लिए मृदा की उर्वरता को बढ़ाता है? मक्का की खेती, गेहूं की खेती, जौ की खेती या चावल की खेती? बताएं। तो एजोला चावल की खेती के लिए मृदा की उर्वरता को बढ़ाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला प्रश्न फ्रेंड्स की फोटोपेरिज्म, ठीक है, फोटोपेरिज्म के संदर्भ में क्या सही है, कमेंट करें। अग, आ, पहला ऑप्शन है ये केवल पौधों में होता है, गलत है आपका। फिर है ये पौधे में पुष्पन से संबंधित है, ये भी गलत है। ये पौधों के पंखों से संबंधित है, ये भी गलत है। अब लास्ट वाला है कि ये जीवों के दिन और रात की लंबाई की प्रतिक्रिया है, ये सही है। जीवों के दिन और रात की लंबाई की प्रतिक्रिया से संबंधित है कौन, तो याद रखेंगे फोटोपेरिज्म। ओके चलिए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि जल जड़ आवरण किससे उत्पन्न होता है? What is root cover produced from? Option आपके सामने है, बताएं कि जड़ आवरण किससे उत्पन्न होता है। देखिए कैलिप्ट्रोजन, तो कैलिप्ट्रोजन से जड़ आवरण उत्पन्न होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जड़ आवरण। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा रेशा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशे के रूप में जाना जाता है? Which of the following fibre is known as the strongest natural fibre? तो कपास, पटसन, ऊन या रेशम। तो कौन सा जोड़ा सबसे मजबूत जो है रेशे के रूप में जाना जाता है? कमेंट करें। ऑप्शन डी रेशम या सिल्क। चलिए तो फ्रेंड्स आज की इस क्लास में हमारी इतना ही। आशा करेंगे फ्रेंड्स जो क्लास है ये आप सबको काफ़ी अच्छी लगी होगी। जिन भी लोगों ने दोस्तों अपने क्लास को लाइक और शेयर नहीं किया है, सब लोग क्लास को अपने लाइक और शेयर जो जरूर कर दें, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूं आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, पढ़ाई करते रहें। Take care friends, bye bye.